वालेकुम डियर स्टूडेंट्स जैसा कि आप जानते हैं, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं political economic and cultural consequences of globalisation उसमें मैंने आपको Political consequences बताए हैं। नोट उसमें इकोनॉमिक आया है, लेकिन डिस्कस मैंने ऑडियो में क्या किया है Political किया है, क्योंकि Political consequences of Globalisation हमारी स्टेट पे Globalisation के क्या असरात पड़े हैं। तो मैं आपसे ब्रीफली कहना चाहूँगी कि with the entry of multinational companies the welfare state has been reduced and replaced by market factor and reduced the capability of the governments to take independent decision. जैसा मैंने Political consequences अपने ऑडियो में अच्छे से डिस्कस किया है कि पहली स्टेट जो थी पुलिस स्टेट थी, उसके बाद वो वेलफेयर स्टेट बनी, ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शंस अंजाम देने लगी लोगों की बहबूदी के लिए। लेकिन उसके बाद जब से Globalisation इंट्रोड्यूस किया गया तब से स्टेट्स जो हैं, वेलफेयर स्टेट्स, वो चेंज हो गई मार्केट फैक्टर में, क्योंकि उसने क्या कर दिया, जब आपने मल्टीनेशनल कंपनीज को एंटर किया अपने मुल्क में, प्राइवेटाइजेशन को, प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को आपने इजाज़त दे दी कि वो आपके मुल्क में बिजनेस कर सकते हैं, आपके मुल्क में वो हर किस्म का you know चाहे स्कूल्स हो, कॉलेजेस हो, चाहे हेल्थ डिपार्टमेंट से रिलेटेड सर्विसेज हो, चाहे बाकी इंडस्ट्रियलाइजेशन से रिलेटेड हो, उसमें आपने उनके लिए जगह दे दी। तो नेचुरली स्टेट जो है, स्टेट इंडिपेंडेंट कोई भी डिसीजन फिर ले नहीं सकती है, क्योंकि स्टेट जब भी कोई डिसीजन ले ले उसको वहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनीज को या प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को भी शामिल करना है, तब जाके वो कोई डिसाइड, कोई डिसीजन ले सकती है। तो इसका मतलब है कि मल्टीनेशनल कंपनीज की वजह से या प्राइवेटाइजेशन की वजह से, Globalisation की वजह से हमारी स्टेट जो है वो इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं ले सकती है। लेकिन ये भी फरामोश हम नहीं कर सकते हैं कि हमारी स्टेट जो है या पूरी दुनिया जो है, जब से Globalisation इंट्रोड्यूस हुई है तब से Globalisation की वजह से स्टेट की कैपेसिटी जो है उसका रोल कम हुआ है, ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। बल्कि हम ये कह सकते हैं कि इनकी वजह से जो आ, हमारे यहाँ Globalisation की वजह से फ़ायदे आए, हमारी स्टेट का काम जो है वो ज़्यादा एफिशिएंट होने लगा, हमारी स्टेट हर लिहाज से डेवलप होने लगी, चाहे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद से, कम्युनिकेशन की मदद से, ट्रांसपोर्टेशन की मदद से, जो भी उसमें फ़्लो आया उसकी वजह से हमारी स्टेट जो है वो आ, समझ लीजिए और क्विक डिसीजंस लेने लगी और एफिशिएंट गवर्नमेंट बनने लगी। तो उसके बाद हम आगे पढ़ते हैं इकोनॉमिक consequences Globalisation के क्या हैं। You know dear students, economic consequences, हमारी इक्तिसादी हालत कैसी है अब Globalisation की वजह से और पहले कैसी थी। जब हम पहले की बात करेंगे तो आ, हम कहते हैं कि Globalisation की वजह से जब आपने मल्टीनेशनल कंपनीज़ को इजाज़त दे दी, जब आपने प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा दे दिया, कैपिटलिज्म को बढ़ावा दे दिया, इसकी वजह से क्या हो गया कि आ, बहुत हद तक।
जो गैप है between rich and poor countries वो ज़्यादा वाइडन होने लगी because you know developed countries and rich countries they are becoming more richer with the help of this uh, capitalism, with the help of private entrepreneurship, because they are having wealth or they can मतलब they are dominant in uh, World Bank and IMF institutions. वो लोन देते हैं गरीब मुल्कों को और वहाँ से इंटरेस्ट वसूल करते हैं। तो नेचुरली गरीब मुल्क जो है बेचारे गरीब हो रहे हैं और अमीर मुल्क अमीर हो रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया पे इस वक्त जो कब्ज़ा जमाए हुए हैं, पूरी दुनिया पे जो हावी हुआ है वो है वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ। कोई भी कंट्री क्यों ना हो, लेकिन इन इंस्टीट्यूशन से वो लोन ले ही रही है और नेचुरली इस इन इंस्टीट्यूशंस के जो मालिक हैं, इन इंस्टीट्यूशंस के जो मेन पिलर्स हैं वो है डेवलप्ड कंट्रीज़, और वो अपना शेयर इसमें दे देते हैं। Naturally you know they are getting huge interest from developing countries and poor countries. और एक बात क्या हुई, इकोनॉमिक Globalisation की वजह से कॉन्सिक्वेंसेज हमारी इकोनॉमी पे ये आए कि restrictions have been removed on imports. पहले टैरिफ ट्रेड वगैरह जो होता था वो लिमिटेड होता था, लेकिन Globalisation की वजह से सारे, चाहे सी रूट्स हो चाहे ट्रांसपोर्ट हो, उस पर जो रेस्ट्रिक्शंस थी वो हटा दी गई है इम्पोर्ट्स पे, और बहुत ज़्यादा टैक्सेस टैक्सेशन वगैरह जो है उसको कम कर दिया गया। तो इनफैक्ट इकोनॉमिक कंसिक्वेंसेस की जब हम बात करेंगे Globalisation में, तो यहाँ पे Globalisation में मैं ये कहना चाहूँगी, economic globalization linked with international institutions like IMF and World Bank. Both these institutions play major role in determining economic policies all over the world. Economic globalization deals with great economic flows between uh, different countries of the world. The flow takes place through exchange of commodities, capital, people and ideas. आप देख रहे हैं इकोनॉमिक Globalisation की वजह से क्या हो रहा है कि जब बेन्स हटा दी गई, रेस्ट्रिक्शंस हटा दी गई और Globalisation की वजह से फ्लो आया, एक इनकलाब आया, एक सैलाब आया कमोडिटीज़ में, you know commodities में फ्लो आया। तो इकोनॉमिक Globalisation जो है इसका मतलब ही है कि फ्लोज, कमोडिटीज़ में फ्लो, कैपिटल में फ्लो, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है आपसे, पीपल में फ्लो, आइडियाज़ में फ्लो, तो रेस्ट्रिक्शंस हटा दी गई इस पे। इसी तरह से जो कंप्यूटर रिलेटेड सर्विस है या इंटरनेट जो है, अब देखिए इसने ज़िंदगी कितनी आसान कर दी है। या इस तरह से Globalisation की एक व्यू है। कुछ लोग कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी पे बुरे असरात आए, गरीब मुल्क गरीब हो रहा है और अमीर मुल्क अमीर हो रहा है, अमीर शख्स अमीर बन रहा है, गरीब शख्स और मजदूर जो है वो और गरीब हो रहा है। लेकिन इतना भी ये भी हम नहीं कह सकते हैं कि कम्प्लीटली Globalisation के नुकसान ही है, नहीं, ऐसा कहना बिल्कुल सही नहीं होगा। Globalisation की वजह से, खासकर इकोनॉमिक Globalisation की वजह से जो ट्रेड बैरियर्स हटा दिए गए, जो यहाँ पे you know इंपोर्ट्स पे ट्रेड बैरियर्स हटा दिए गए, या जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में सैलाब आया, या कि जो फ्लोज आए, इसकी वजह से हमारी लाइफ बहुत इजी हो गई और हमारी स्टेट्स ज़्यादा से ज़्यादा जो है काबिल हो गई, उस काबिल कि वो इंडिपेंडेंटली कोई भी डिसीजंस ले सकती है और अपने मुल्क में जो है ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट कायम कर सकते हैं। मेरे ख्याल में आज इतना ही, कल मैं फिर से आपको अच्छे से डिस्कस कर लूँगी, Political भी, इकोनॉमिक और साथ में कल्चरल भी।